नमस्कार, Akhbar Jagat में आपका स्वागत है। बनारस हिन्दू विश्वविद्यालय में शिक्षा को नजरअंदाज कर शिक्षा देने वाले के धर्म पर ध्यान दिया जा रहा है। आश्चर्य की बात है, डॉक्टर फिरोज खान की संस्कृत पढ़ाने के लिए हुई नियुक्ति का विरोध किया जा रहा है। वैसे सोचने वाली बात है कि क्या शिक्षा का भी कोई धर्म होता है? क्या एपीजे अब्दुल कलाम ने जो भी इन्वेंशंस किए वह सिर्फ मुस्लिम या फिर सिर्फ हिंदू के लिए किए? जिसकी परवरिश मंत्रों के उच्चारण और भजनों के बीच हो, जिसका नाम मुसलमान और मन और संस्कार हिंदू हो, यदि ऐसा व्यक्ति साहित्य पढ़ाना चाहता है तो उसमें परेशानी क्या है? यह तो गर्व की बात होगी कि सर्वधर्म कहे जाने वाले इस देश में एक मुस्लिम संस्कृत का अध्ययन करे और उसे पढ़ाए भी। धर्म का कोई सवाल ही नहीं है। डॉक्टर फिरोज खान शुरू से ही संस्कृत पढ़ाते आ रहे हैं। यह उनकी व्यक्तिगत पसंद है कि वह किस भाषा और किस विषय में अध्यापन करना चाहते हैं। पहले फिरोज खान के दादा गफूर खान गौ सेवा करते थे और बाद में पिता रमजान खान ने कृष्ण और राम के भजन गायन किए। इसके साथ जयपुर के संस्कृत विवि कॉलेज में बतौर गेस्ट फैकल्टी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने संस्कृत दिवस पर फिरोज खान को सम्मानित भी किया। यह सब इस बात का सबूत है कि उन्हें संस्कृत का पूर्ण रूप से सही ज्ञान है और छात्रों को भी सही ज्ञान ही दिया जाएगा। किसी भी विषय को पढ़ाने के लिए उसका ज्ञान होना आवश्यक है, वह हिंदू है या मुस्लिम ये नहीं। सभी की विचारधारा बनी हुई है कि यदि संस्कृत पढ़ानी है तो कोई हिंदू अध्यापक या कोई पंडित ही पढ़ा सकता है, लेकिन जो भी संगठन इस विरोध में शामिल है यह सब सिर्फ राजनीतिक विचारधारा वाले लोग हैं जो सिर्फ किताबी ज्ञान से मतलब रखते हैं, जीवन के अनुभव और ज्ञान से दी जाने वाली शिक्षा से जिनका कोई वास्ता नहीं होता। कुल मिलाकर देखा जाए तो किसी संगठन के द्वारा शिक्षा के मंदिर में धार्मिक कट्टरता को बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। रिपोर्ट Akhbar Jagat. इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें Akhbar Jagat.